हेलो दोस्तों, The Ultimate India में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, इस समय पूरी दुनिया एक मुसीबत से जूझ रही है और पूरा भारत 21 दिनों के लिए लॉकडाउन है। किसी को भी घर से निकलने की इजाज़त नहीं है जब तक कोई इमरजेंसी सिचुएशन ना हो। वेस्ट बंगाल कोलकाता से एक इंसिडेंट सामने आ रहा है, बहुत ही बुरा इंसिडेंट है ये। दोस्तों, एक महिला, एक लड़की कोलकाता के सॉल्ट लेक में गाड़ी से जा रही थी। वो गाड़ी उस लड़की का ड्राइवर चला रहा था, तो Police वालों ने पकड़ा। ऑब्वियसली Police पकड़ेगी ही, क्योंकि कोई, अ, क्योंकि कोई प्राइवेट कार या फिर किसी इंसान का इस समय सड़क पे जाना अलाउड नहीं है। तो Police को पकड़ना तो था ही, Police ने पकड़ा। Police ने ड्राइवर से पूछताछ की कि तुम कहाँ जा रहे हो, क्या करने जा रहे हो। Police ने रोका। उसी समय वो महिला गाड़ी से उतर के आई और Police से बहस करने लगी।
तेरे के साथ बात किया था तेरे साथ बात किया था मैंने ड्राइवर के साथ बात कर रहा था।
ड्राइवर के साथ तू नहीं मेरे को उंगली दिखाया।
तुम क्या कर रही है? तो, तो तेरे के साथ बात किया था मैंने?
नहीं किया था।
जब Police वालों ने उनको ये इजाज़त नहीं दी कि वो गाड़ी और आगे लेके जा सके और बहस करते रहे, तो महिला ने Police वाले को चाट लिया। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैंने भी जब ये पढ़ा, आर्टिकल्स पढ़े, तो मेरे भी होश उड़ गए कि महिला ने Police वाले को चाट लिया और Police वाले के ऊपर थूक दिया। महिला ने Police वाले को चाट के ये चिल्लाया कि अब तुमको भी ये वायरस हो जाएगा, तुम भी बीमार हो जाओगे। दोस्तों, पूरे भारत में Police बहुत ही विजिलेंट है, Police सबको रोक रही है। कहीं कहीं पे ये वीडियो भी सामने आया है कि Police मार भी रही है लोगों को। पर दोस्तों, लोगों का घर में रहना ज़रूरी है, इसलिए Police ऐसा कर रही है और Police को करना भी चाहिए ऐसा लोगों को घर में रखने के लिए। पर दोस्तों, ऐसे इंसिडेंट सामने आ रहे हैं जब Police ने किसी महिला को रोका कहीं जाने के लिए, इस समय तो, अ, उस महिला ने Police वालों के साथ ऐसी घिनौनी हरकत की। मतलब कैसे कर सकता है कोई इंसान ऐसा कि Police वाले को चाट लिया, उसके ऊपर थूक फेंक दिया ताकि उसको भी ये वायरस हो जाए, वो भी ऐसे बीमार हो जाए। ये कोई इंसान थोड़ी ना है, ये तो हैवानियत है, ये तो मतलब घिनौना काम है, ये मतलब ये एक्सप्लेन भी किया नहीं जा सकता, इतना बुरा काम है ये। उस महिला का कहना है कि वो केमिस्ट की दुकान में जा रही थी और Police वालों ने धक्का मुक्की किया उससे। चलो मैंने मान लिया कि वो महिला केमिस्ट की दुकान में जा रही थी और Police वालों ने धक्का मुक्की किया, पर ऐसा हरकत आप कहीं और कंप्लेन कर सकती थी, आप Police वालों से समझा सकती थी, Police वालों से अच्छे से बात कर सकती थी, पर आप चाट लेंगे, आप थूक फेंक देंगे, ये कहाँ का मतलब सिविलाइज्ड सोसाइटी में ये कैसे हो सकता है। वो महिला जो थी वो देखने में पढ़ी लिखी लग रही थी, बातों से पढ़ी लिखी लग रही थी। कोलकाता के पॉश जगह सॉल्ट लेक की बात है ये। और दोस्तों, ऐसे सिविलाइज जगह पे, ऐसे बड़े मेट्रो शहरों में लोग इतने, उनकी सोच इतनी अनपढ़, इतनी घिनौनी हो सकती है, ये यकीन करना मुश्किल है। दोस्तों, अगली खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश में भी एक महिला ने रिलीजियस गैदरिंग का आयोजन किया था, यानी कि नवरात्रों के मौके पे उन्होंने पूजा रखी थी और सब लोगों को, पूरे गांव को इनवाइट किया था। इस समय किसी भी रिलीजियस गैदरिंग, मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारा, सब जगह पे बैन लगा हुआ है, सब जगह बंद है। तो दोस्तों ये भी अलाउड नहीं था। तो Police गई उसके पास, उस महिला के पास कि ये गैदरिंग रोक दो, ये सब चीज़ें रोक दो कि यहाँ पे लोग इकट्ठा नहीं हो सकते, आपको पूजा करना है, आप घर के अंदर रह के पूजा करिए। पर दोस्तों वो औरत बोलने लगी कि वो खुद एक भगवान है, उसके ऊपर देवी है और ये पूजा नहीं रुक सकती। जब Police वालों ने बहुत रोका तो वो महिला तलवार लेके बाहर आ गई और ये बोलने लगी कि वही दुर्गा है, वही देवी है और वो सबको ख़त्म कर देगी, सारे Police वालों को मार देगी।
है यहाँ से जो जाना चाहता है तत्काल चला जाए।
और जो भी लोग निकलना चाह रहे हैं वो निकल जाएं।
पर दोस्तों Police वालों ने बहुत ही मुश्किल से इस मामले को टैकल किया, उस महिला से उसका तलवार छीना और महिला को जेल ले गए और जितने भी लोग इकट्ठा हुए थे उनको तितर-बितर कर दिया, सबको अपने अपने घर में भेज दिया। तो मतलब ये सब इंसिडेंट सुनने के बाद तो पागलों वाली हरकत ही लगती है ये कि आप लॉकडाउन को नहीं मान रहे, कभी आपके ऊपर देवी आ जाती है, कभी आप तलवार लेके बाहर आ जाते हो, कभी आप Police वालों के ऊपर थूक देते हो। मतलब ये क्या सब चीज़ें हैं, ये क्या हो रहा है देश में। हम लोग एक वायरस से, एक बीमारी से जूझ रहे हैं जहाँ पे पूरे देश को इकट्ठा रहने की ज़रूरत है, घर पे रहने के ऑर्डर्स है आपके अपने लिए, आप ताकि आप सेफ रहे, आप स्वस्थ रहे, आपको बीमारी ना हो, आप ज़िंदा रहे। फिर भी दोस्तों हर एक स्टेट में कोई ना कोई ऐसा इंसिडेंट सामने आ रहा है, तो आपको कहीं भी ऐसे लोग दिखे Police को कंप्लेन करिए और दोस्तों उन्हें बोलिए कि आप घर के अंदर जाए। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।